आज के वीडियो में हम जानेंगे मिस्र के महान शासकों फिरौन के बारे में। चलिए शुरू करते हैं 25 रोचक तथ्यों की इस रोमांचक यात्रा को। फिरौन मिस्र के शासक होते थे, जिनका मानना था कि वे भगवान के वंशज हैं। उनका शासन लगभग 3000 वर्षों तक चला। पहले फिरौन का नाम नरमेर था, जिन्होंने करीब 3100 ईसा पूर्व मिस्र को एकीकृत किया। उन्हें पहला असली फिरौन कहा जाता है। फिरौन का जीवन बेहद विलासितापूर्ण होता था। उनके पास शानदार महल, सेवक और अद्वितीय कला और आभूषण होते थे। फिरौन तुतनखामुन का मकबरा 1922 में खोजा गया था। इसमें कई बेशकीमती खजाने मिले, जो आज भी लोगों को आकर्षित करते हैं। फिरौन अक्सर विशाल पिरामिड बनवाते थे, जिन्हें उनके मरने के बाद उनकी समाधि के रूप में इस्तेमाल किया जाता था। फिरौन का शासन एक धार्मिक और राजनीतिक सत्ता का केंद्र होता था। वे देवी देवताओं के पुजारी भी होते थे। मिस्र की रानी हत्शेपसट पहली महिला फिरौन थीं। उन्होंने अपने शासनकाल में कई महत्वपूर्ण निर्माण कार्य कराए। फिरौन रामसेस द्वितीय का शासनकाल मिस्र के सबसे ज्यादा प्रभावशाली समयों में से एक था। उन्होंने कई युद्ध जीते और विशाल मंदिर बनवाए। फिरौन अक्सर अपने परिवार के सदस्यों से ही विवाह करते थे। ऐसा इसलिए ताकि वे अपनी शुद्ध रक्त रेखा को बनाए रख सकें। फिरौन के पास अद्वितीय शक्ति होती थी। वे कानून बनाते थे, युद्ध छेड़ते थे और पूरे देश पर शासन करते थे। हर फिरौन के पास उसका एक खास नाम होता था, जिसे कारतूस में लिखा जाता था। इसे पवित्र माना जाता था। मिस्र के लोग फिरौन को भगवान की तरह पूजते थे। उनके आदेशों का पालन करना धर्म और कर्तव्य माना जाता था। फिरौन की मृत्यु के बाद उनके शरीर को मम्मी बना दिया जाता था। इसे बेहद जटिल प्रक्रिया से संरक्षित किया जाता था। फिरौन का शासन केवल शक्ति और धन का प्रतीक नहीं था, बल्कि यह मिस्र की सभ्यता और संस्कृति का भी एक महत्वपूर्ण हिस्सा था। अगर आपको हमारा प्रयास अच्छा लगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें।